प्यार अगर परमान चड़ जाए तो कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं आसिक जी हाँ ऐसा ही एक मामलार राजा बजार के पिलर नमबर ची अत्तर के पास देखने को मिला दो आसिक जो है सड़क पर ही पूरी तरीके से तमाशा करते हुए नजर आए उनके परिवार वाले का भी अलग जिद्ध है लड़की के परिवार वाले का सीधा तोर पर आरोप है और कहना है कि दोनों अलग जाती के हैं और अंतर जाती ये विवाह करना चाते हैं जिसके खिलाफ पूरे परिवार वालों ने लड़का को बुरी तरीके से पीटा ये तस्वीर देखी कि किस तरीके से राजा बजार पीलर नमबर 76 के पास पूरे परिवार के लोग लड़की के परिवार वाले ने लड़का को समझाते हुए नजर आये उसके बाद अंतता नहीं माना तो लड़का को बुरी तरीके से पीटा गया लड़का चार सालों से लड़की के साथ लिविन रिलेशन में था लेकिन अब जब लड़का और लड़की एक साथ जीवन जिंदिगी जीना चाहते हैं दोनों प्रेमी जोरे एक साथ रहना चाहते हैं तो उसके परिवार वाले चाहते हैं कि ये दोनों अलग हो जाए और अप मानने को तैयार नहीं है लेकिन अंतता जो अस्थानिय लोग हैं उनके सहयोग से महिला थाना लाया गया जब हमारी कैमरे उसके नजर पर पड़ी तो कैमरे पर भी हात रख दिया उन्होंने, लड़की के परिवार वालों ने कैमरे पर ही हाः रख दिया और सीधे तोर पर दबंगई हमारे कैमरे पर दिखाने शुरू कर दिए कुछ लोग अस्थानिये हैं जिनके सहीयोग से महिला थाने लाया गया है हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि पूरा मामला क्या है आखिर क्या वाक्या हुआ था राजा बजार इलाके में ये दोनों तश्वीर आप हमारे स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि किस तरीके से इनके सहीयोग से महिला थाने लाया गया, आखिर पूरा माबला क्या है, इनकी जुबानी जानेंगे कि आखिर क्या हुआ था, क्या हुआ कि भाई साब आप है। लोग हमको गाउन ले जा रहा है, जबरदस्ती, साधी नहीं करने देना चाहते हैं, हम लोग साधी करना चाहते हैं, पूछे कि क्या करती है, लड़की बोली कि मैं बिहार पुलिस में हूँ, लड़का जॉब करता था, मगर प्राइबेट ही, मगर वो अभी छोड़ दिया है, उसे डेंगू हो रखा है, उसका प्लैटलेट अभी 48 है, तो हम लोग ने देखा कि इतना मार रहा है, लड़की के परिवार के कम से कम 20 लोग आये हुए हैं, उन्होंने इतना मार पीटूर्स के साथ किया, कि हम लोग को देखे कि मोहले में हम लोग का ऐसा किसी तरह का से मारना, तो हम लोग बोले कि भाई इसको पुलिस के हवाले कर दिया जाए, उनका फैसला वही करेंगी, हम लोग इने में बैठाया और ओटो पेल बैठा कर लेके आके महिला थाना में, हमने दे दिया उनको, मालूम चला है कि छप्रा जिले के दोनों रहने वाले हैं, अगल बगल गाओं के दोनों का ये प्रेम चार साल से चल रहा है, लोग बहाली में ही बता रहा था, लड़की ही बता रही है कि हम लोग बहाली में मिले थे और उस समय से ये लोग का प्रेम चल रहा है, आपके देदी हम लोग उन्होंने क्या देखा राजा बजार इलाके में जब इस तरह की घटना घटी तो अस्थानीय लोगों के सहयोग से ये घटना को पूरी तरीके से महिला थाने लाएगा पहले लोगों ने डिशाइड किया था कि सास्तिनगर थाने ले जाएंगे लेकिन ये मामला तो फिर कुछ देर समझने के बाद पता चला कि दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं फिर लड़की को जबरदस्ती ले जाने की कोशिस की जा रही थी फिर आए भाया लोगा चाहते हैं कि साधी ना हो उनलों को उनलों को था अंधर जाती है इसी वज़ा से अब ये सब हमको गाउं पे ले जाके साधी करवाए और फिर लड़की लेकिल मान नहीं रहती वो बोल रहती कि घर नहीं जाएंगे और हम इधर ही साधी करेंगे घर जाएंगे तो मरने मारने का वो चांस रहेगा इसलिए तो देखे साथ और से अस्थानिय लोगों की मदद से महिला थाने लाया गया है अब दोनों को संभावना है कि महिले थाने में ही शादी कराए जाएगी क्योंकि जिस तरीके से पूरे शड़क पर नोटंकी हो रहा था तो अस्थानिय लोगों ने पूरी अपनी सहयोग और इसके वज़ा से दोनों की शादी कराने की भी बात सामने आ रही है अब देखना यह है कि महिला थाना इस पर क्या कारवाई करती है क्या एक्शन लेती है ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहें देश्टी नियूज के साथ और देखते रहें देश्टी नियूज